अनुमानगड की नौहर से है जहां राजसरकार द्वारा विधायक अमिच चाचान की अभिशनशा पर नौहर नगरपालिका में मनोनित किये गए छे नव मनोनित पारशदों को नौहर उखन कारयले में स्टेम श्वेता कोचर द्वारा पद्वग ओपनियता की शपत दिलाए गई इस मौके पर मनोनित पारशद, पवन कुमार सुथार, सतीष चंदर सोनी, सुरेश तिवारी, सादक अली, विश्वनात परताप सिंग, पश्रिमरती, अंचल को पद्वग ओपनियता की शपत दिलाए गई आपको पता दे कि इनमे से सुरेश तिवारी लगातार दूसरी बार नौहर नगरपालिका में पारशद मनोनित हुए है शपत ग्रहन के मौके पर विधायक अमिच चाचान ने सभी मनोनित पारशदों को बधाई देते हुए कस्पे के विकास में भागिदारी निभाने की बात कही इसके लावा उन्होंने पारशदों से सरकार की विभिन जन्ट कल्यानकारी योजनाओं को आमजन तक पहचा कर लाब दिलाने की बात कही जिस पर सभी मनोनित पारशदों ने कस्पे के विकास में भागिदारी निभाने का संकल्प धोराया जिस सक्षी शुद्धा और निष्था ने जा रहा हूं सक्षे निष्था से निभाने कर दोरा नोहर नगर पाली का मंडल में शैप पारसर मनोनित किये गए ते जिसको आज उपकरन कारेले में एस्टम साहिबा दोरा सपर दिलाई की है और मैं यहीं उमीद करता हूं कि आने वाले समय में इच्छा पारसर्दगर नगर पाली का मंडल के साथ मिलकर सहर के विकास के लिए प्रयासरत रहेंगे और हमारे चेर्में साहिबा मोनिका खटोतिया जी के नेतरतों में नोहर नगर पाली का